चाहे मातादी फ्रेंड्स, तोड़े वी आर गोईग विद दे निव टेल दाट इस दे सेकें नंस टेल एज बिफोर दिस टेल, वी डिसकस नंस प्रेस्ट टेल तो यह जो नं है, यह दोनों ही जो नं है, इसका जो करेक्टर है नं, सेकें नं का, यह भी बहुत अच्छा है यह बिल्कुल भी टाइम वेस्ट करना पसंद नहीं करती है और हुक कंपनी इस दे प्रियार रस, गुद और जवाउट नं बहुत ज़्यादा पवित्र और भगती करने वाली और अच्छी नं है यह और वो कहती है कि अगर इंसान खाली बैठा रहता है, तब भी उससे पाब होते है तो सिन की जो वो कहती है कि ज़्यादा तर किसलिए होते हैं? आइडलनेस की वजह से अब इसके अंदर हम बात करेंगे जो यह सेकेंड नं जो टेल सुना रही है इसके अंदर सिसीलिया, सैंट सिसीलिया की स्टोरी है यह जो मतलब बहुती ज़्यादा उसके बलिदान की स्टोरी है, जो स्टोरी है यह उस ताइम की मतलब जो इसका कैरेक्टर है, इसको भी डिसक्राइब कर रही है सिसीलिया की, तो सबसे पहले हम इसमें जो टेल में कौन-कौन से केरेक्टर आने वाले उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं सिसीलिय जो है एक यंग गर्ल है वो उनको चैस्टिटी पसंद है विर्जिन रहना है she wants to remain a virgin forever devote a light roman dies for her advance to Christianity और ये रोमन थी मतलब इन्होंने बाद में जो Christian थी बनी थी और फिर Christianity में विश्वास रखती थी तो इट अड़रेंस तो Christianity इसने इसका जो समर्थन था जो लगा हो गया था बाद में Christianity में हो गया था तो इसी की story है कि इसके साथ में क्या होता है इसमें second nun's tale में अगला जो character है Valerian ये इसका husband है the young man to whom Cecilia is given in marriage Cecilia convince him to be baptized he is executed for his beliefs और इसका मतलब इसका भी Christianity में विश्वास हो जाता है तो इसको execute कर दिया जाता है कैसे किया जाता है इन तीनों का ही मतलब इसका जो brother है Valerian का उसका भी हो जाता है इसका जो brother है उसका नाम है Tiburus तो Tiburus जो है वो reluctant to be baptized until Cecilia converts him मतलब वो पहले तो like नहीं करता था baptized होना ना Christianity में विश्वास रखता था लेकिन जब Cecilia से मिला था तो Cecilia ने उसको बताया था तो faith के बारे में तो उसने बाद में convert हो गया था वो भी तो इन तीनों को ही execute किया जाता है और किस तरीके से किया जाता है वो हम tale में discuss करेंगे Pope Urban जो है उसने ही इनको baptized किया था Christian leader who baptizes Valerian Antiburus claims that Cecilia is a saint और उसी ने ये claim किया था कि Cecilia एक saint है और उसी Cecilia ने ही टिबूर्स और Valerian दोनों भायों को भीजा था उसके पास में baptized होने के लिए Almachius जो है वो एक Roman prefect है उसको मैं Roman prefect बोलूँगी तो ये death के लिए बोलता है Cecilia का Valerian, टिबूर्स इन तीनों की ही death की जो सजा होती है एक्जिक्यूट किया जाता है ये इसी की विज़े सी किया जाता है क्योंकि ये Roman prefect है और इसने ही सजा सुनाई थी Maximus जो है Maximus एक Roman sergeant है ये भी बताता है कि एक बहुत अच्छी वो कहते हैं ना आई केटेगरी का जो कहते हैं एक परसन है claim to see the spirits of Valerian and Tabor ascending to heaven when they are executed और उन दोनों को जब execute किया जाता है दोनों भाईयों को तो Maximus ये कहता है इस prefect को कि Alchemistius को कि मैं उनकी spirits को देख सकता हूँ वो heaven की तरफ जा रहे है तो इसका result क्या होता है वो आप tale में देखेंगे so हम tale की तरफ चलते हैं the tale is preceded by an invocation to marry तो virgin marry को starting में याद किया जाता है तो उसके बारे में स्तूती प्रात्ना की जाती है second nun के दुआरा कि वो उसे मतलब अच्छी तरह से guide करे एक अच्छी तरह सुनाने के लिए जिसमें कुछ moral हो तो tale of Cecilia for this saint sent an excellent example through her good works and wise teaching and an interpretation of the name Cecilia means कि उसने ये भी बताए कि एक good works करने वाली जो Cecilia है उसकी tale सुनाने जा रही है उसका meaning क्या होता है Cecilia का heavens lily or the way to understanding because she was constantly busy doing good works so saint Cecilia was roman by birth as I told you earlier but raised a Christian means उसका जो interest होता है बाद में वो Christianity की तरफ हो जाता है the devoid girl had promised to remain a virgin in observance of her faith अब जो बक्ती करने वाली जो पवित्र लड़की है उसका जो मतलब रुजान की स्तरह है खुद से ये promise करती है कि उसको virgin रहना है और अपना जो faith है वो Christianity में रखना है अब इस तरीके से जब वो सोचती है उसका पालन करने की virginity का तो लेकिन उसकी her holiness was so sincere that an angel guarded her chastity she was betrothed to valerian अब जैसा कि मैंने बताया था valerian उसका मंगी तरो मतलब उससे शादी हो जाती है उसकी और उसने wedding night को valerian से कहा था ये secret कि she has an angel lover who will kill valerian if he touches her ये story उसने उसको बताई कि मेरे को कोई angel guide कर रहा है तो मैं हमेशा chastity को follow किया है मैंने और मैं आगी भी करना चाहती हूँ तो वो कहता है valerian कि वो भी उस angel को देखना चाहता है तो वो कहती है कि तुम तभी देख सकते है उस angel को अगर तुम भी chast रहो तुम भी पवित्र रहो मेरी तरह फिर इस बात पर valerian है वो agree हो जाता है तो सिसिलिया उसको भीज़ देती है pop urban के पास में जहांपे उसको जो god के जो angels है वो appear होते हैं और वो convert हो जाता है, valerian मतलब वो भी एक chastity को follow करने वाला person बन जाता है और साथी साथ Christianity को अपनाता है जब valerian वहां से जब वापस आता है उस pop के पास से returning home to his wife, valerian sees her guardian angel bearing two crowns of flowers that will never wilt तो वो देखते हैं कि उसके पास दो crown है, flower से बनेवे दो crown है और वो हमेशा ताजा रहते हैं, मतलब मुर जाते हैं नहीं, क्यों नहीं मुर जाते हैं क्योंकि वो heaven के हैं अब जो crown है, वो सिरफ चास्ट परसन से देख सकते हैं, जो pure है और यहां पर जब यह इतना faithful बन जाता है, valerian और तो जो angel है, वो ऐसे कहते हैं, तुम्हारी faithfulness को देखते हुए मैं तुम्हें एक wish को complete करने की permission देती हूँ तो वो क्या कहता है, कि उसका जो brother है टिबोर्स means, सिसीलिया का brother in law है, उसको भी baptized किया जाए ठीक है, उसकी तरह, जैसे valerian को किया गया है तो valerian जब उसे बुलाता है, तो starting में टिबोर्स का कोई interest नहीं होता है कि ये सब, और वैसे भी उनको Christianity नहीं अपनानी थी क्योंकि उस ताइम पे Christianity को मतलब जो अपना रहा था या फिर लोगवाग उनके विरोध में थे तो सिसीलिया उसको explain करती है about the mysteries of the faith and sent Tibus to pop urban to be baptized और उसको भी valerian की तरह pop urban के पास बेज दिया जाता है Baptist करने के लिए After baptism, Tibus was filled with holiness and joined Cecilia and Valerian in a holy life वो उनके दोनों के साथ में, husband wife के साथ में अपनी life को spend करने लग जाता है Eventually the three are dragged in front of alchemicius the prefect who orders them to be put to death अब जैसा कि मैंने बताया था जो Roman prefect था वो क्या करता है इन तीनों को बुलाता है अपने पास में मतलब लोग उठा के लाते हैं इनको और इन दोनों को मतलब death के लिए बोलता है क्योंकि उनका execution क्या जाएगा अब Valerian और Tiburz का जब execution होता है तो उनका जो एक sergeant होता है उस prefect का जो sergeant होता है Maximus नाम का उसने claim किया कि वो उनकी spirits को देख सकता है जो heaven की तरफ जा रही है तो यह जब वो claim करता है तो बहुत सारे जो member होते हैं audience में से वो Christianity को अपना लेते हैं कि देखो इनके किस तरीके से ये spirits हैं इनको heaven मिला है Alchemistius as Maximus put to death for inciting the crowd with his claim but Cecilia claim his body and buries it beside her dead husband and brother-in-law अब जो Cecilia है वो क्या करती है कि उसको देखती है कि किस तरीके से उसको Maximus को मार दिया जाता है Alchemist की द्वारा जो prefect था वो उसने मार दिया और वो जो crowd है वो उसमेंसे जो मतलब बाद में Cecilia उसके body को लेके बरी करती है husband और उसका जो brother-in-law मार गए थे उनके पास में है मतलब यहाँ पर जो prefect है यह बिल्कुल भी like नहीं करता कि Christianity को कोई अपना है और Alchemistius जो था वो जो prefect था वो Cecilia को भी कहता है किया तो तुम अपना जो faith है कि Christianity में इसे छोड़ दो या फिर तुमें death दी जाएगी तो जो Cecilia है वो death को choose करती है और Alchemistius को ये भी कहती है कि तुम चाहो तो अब भी जो तुम wrong way में जो जा रहे हो वो छोड़ सकते हो उसको मतलब सही lesson, right lesson देने की कोशिश करती है He tries to have her boil to death और अब जब उसको execute करने की तैयारी चल रही तो सबसे पहले तो उस Prefect ने Cecilia के लिए boiled tub में उसको डलवाया मारने के लिए लेकिन इतने दिनों तक boil होने के बाद में खुब hot water हो गया फिर भी वो नहीं मरी तो यहां तक कि उसको कहते है पसीना तक नहीं आया मतलब उसको कोई फरक नहीं पड़ रहा था तो उसके बाद में next time जो executioners थे उसने क्या try किया कि उसको तीन बार उसी से लिया कि head को cut करने की कोशिश की लेकिन fail हो गए हां उसको wounds जरूर आये लेकिन उसको उसका सरकटा नहीं और उसके बाद में वो तीन दिन और जिन्दा रही उन wounds के साथ में और जब तक वो जिन्दा रही वो सिरफ गा रही थी और उन लोगों को जो non-believers थे उनको convert करने की कोशिश कर रही थी कि तुम Christianity को अपनाओ तुम heaven में जाओगे इस तरही की following her eventual death pop oven decrees her to be Saint Cecilia और इस तरही के से फिर उसकी death होती है जब तो वो pop जो है वो आदेश देता है कि वो अब Saint Cecilia बन गई है मतलब Saint बन गई है और उसको other जो saints थे उनके साइड में alongside उसको बरी किया जाता है and consecrates the local church in her name और उसको मतलब उसके नाम पर एक church को अरपित किया जाता है उसके नाम से church बनाया जाता है still worshipped to this day as a church of Saint Cecilia और जिसको Saint Cecilia के नाम से जाना जाता है आज भी उसमें पूजा होती है so it is all about the second nun's tale hope you like it if you like it please hit the thumbs up button please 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 subscribe the channel put your views and comment in comment box